नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। अगर दिल्ली का बंदा मुझे गंदा कह दे तो मुझे वोट मत देना। ये शब्द मेरे नहीं बल्कि दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के हैं। दरअसल इस समय दिल्ली के मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal गुजरात दौरे पर है, क्योंकि कुछ महीनों के बाद गुजरात के अंदर चुनाव होने वाले हैं, विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और उससे पहले Arvind Kejriwal की तरफ से आक्रामक तौर पर गुजरात में चुनाव प्रचार किया जा रहा है, आम आदमी पार्टी के लिए प्रचार किया जा रहा है। अब उसी कड़ी में जब एक सभा को संबोधित कर रहे थे मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal गुजरात में जाकर, उस समय उन्होंने गुजरात के लोगों से कहा, जो अब सोशल मीडिया पर काफी ट्रेंड कर रहा है, कि दिल्ली का बंदा अगर मुझे कह दे गंदा, यानी कि दिल्ली का बंदा, दिल्ली का कोई भी व्यक्ति, अगर उसको सरल भाषा में बताऊं, अगर दिल्ली का कोई भी व्यक्ति मुझे कह दे गंदा, यानी कि Arvind Kejriwal को अगर गंदा कहता है, उनके व्यवहार के लिए अगर गंदा कहता है, तो मुझे वोट मत देना, यानी कि आम आदमी पार्टी को गुजरात में होने वाले चुनावों में वोट मत देना। ये शब्द हैं Arvind Kejriwal के। इसके बाद एक नया सियासी बवाल खड़ा हो उठा है और जब इसी मुद्दे पर कि Arvind Kejriwal ने इस तरह की प्रतिक्रिया दी है चुनावी जनसभा में, उस पर जब हमने भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली से लोकसभा सांसद प्रवेश वर्मा से बात की तो उनका कहना था कि Arvind Kejriwal को इस बात का काफी घमंड है, लेकिन अगर उनको सच्चाई जाननी है, एक बार वो अपने पॉलिटिकल टूरिज्म, जैसे कि गुजरात में वो जा रहे हैं, BJP उसको पॉलिटिकल टूरिज्म बता रही है, कि अपने पॉलिटिकल टूरिज्म से एक बार वो दिल्ली वापस लौट आए, उसके बाद मैं खुद मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को इनवाइट करूंगा। ये शब्द हैं प्रवेश वर्मा के। उन्होंने कहा कि मैं खुद Arvind Kejriwal को इनवाइट करूंगा, बल्कि हम एक ही गाड़ी में बैठ करके, मास्क वगैरह पहन करके, अपना चेहरा छुपा करके अगर आम जनता के बीच जाएंगे और उनसे दिल्ली सरकार के बारे में पूछेंगे, आम आदमी पार्टी सरकार के बारे में पूछेंगे, तो उनकी जो प्रतिक्रिया रहेगी वो आपके सामने रहेगी। और उन्होंने अगर अच्छा बोला Arvind Kejriwal के लिए तो मैं मान जाऊंगा कि आम आदमी पार्टी दिल्ली में अच्छा काम कर रही है। लेकिन अगर आप आम जनमानस को देखें, अगर आप दिल्ली की जनता को देखें, आज जिस तरह त्राहिमाम मचा हुआ है, चाहे फिर वो सत्येंद्र जैन का घोटाला हो, अमानतुल्लाह खान पर शिकंजा कसा जा रहा हो, या फिर अब दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, उन पर जिस तरह से अब शिकंजा कसा गया है, एलजी विनय कुमार सक्सेना की सिफारिश के बाद जिस तरह से सीबीआई जांच की मांग की गई, उसके बाद दिल्ली सरकार ने इस नई आबकारी नीति को वापस लिया और अब मनीष सिसोदिया की तरफ से इसमें बड़े दावे किए गए हैं। जब उन्होंने प्रेस वार्ता को संबोधित किया तो उसमें कहा कि हमें जो है काफी नुकसान हुआ है और पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल पर उन्होंने सारा ठीकरा फोड़ दिया। इसको लेकर के जब हमने तमाम BJP नेताओं से बात की तो उनका यही कहना था कि अगर ऐसा कुछ था तो आम आदमी पार्टी पिछले एक साल से इस आबकारी नीति का गुणगान क्यों कर रही है। दरअसल पिछले साल 2021 में इस आबकारी नीति को लाया गया था और उसके बाद निरंतर आम आदमी पार्टी की तरफ से आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं ने यह दावा किया था कि इस नई आबकारी नीति से दिल्ली सरकार को काफी फायदा होगा, दिल्ली के सरकारी खजाने में काफी फायदा होगा। इतना ही नहीं बल्कि दिल्ली सरकार जो इस समय आम आदमी पार्टी की है उसमें तमाम बड़े नेता, चाहे फिर वो राघव चड्ढा हो या फिर आतिशी मार्लेना हो, लगातार उन्होंने आकर के ये बयान दिए हैं कि पहले जो राजस्व इसमें 4100 करोड़ होता था वो अब चौवन करोड़ हो चुका है। यानी कि एक साल में 2021-22 की उन्होंने बात की, उसमें 1300 करोड़ रुपए का मुनाफा दिल्ली सरकार को हुआ। ये आम आदमी पार्टी के कुछ नेताओं के बयान थे। लेकिन जैसे ही मनीष सिसोदिया का नाम खुल करके सामने आया कि उन्होंने शराब माफियाओं को 144 करोड़ रुपए माफ किए और ब्लैक लिस्टेड जो कंपनीज थी उनको उन्होंने जो है ठेके बांटे, उसको लेकर के जब विवादों में गिरे मनीष सिसोदिया, उसके बाद हमने देखा किस तरह से दिल्ली सरकार ने इस नीति को वापस लिया, आबकारी नीति को वापस लिया। अब उसके बाद मनीष सिसोदिया प्रेस वार्ता करके सफाई पेश करते हैं और ये कहते हैं कि उपराज्यपाल की वजह से इसमें जो है हमें नुकसान हुआ है, हजारों करोड़ का नुकसान हुआ है। तो एक तरफ आम आदमी पार्टी के कुछ नेता कहते हैं कि इस नीति से इतना फायदा हुआ है, 1300 करोड़ से ज्यादा का फायदा हुआ है, जो 4100 करोड़ राजस्व होता था वो चौवन करोड़ हो चुका है। और वहीं दूसरी तरफ मनीष सिसोदिया अब आकर के ये बोल रहे हैं कि इससे जो है हजारों करोड़ का नुकसान हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो मनीष सिसोदिया की बौखलाहट है वो खुल करके अब सामने दिखाई दे रही है। क्योंकि अगर बात की जाए जिस समय ये रिपोर्ट आई थी, दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी की रिपोर्ट आई थी, उसके बाद BJP हमलावर हुई थी आम आदमी पार्टी पर, तब से बर्खास्ती की मांग की जा रही है मनीष सिसोदिया की। और उस समय जब Arvind Kejriwal और मनीष सिसोदिया ने इस मामले में सफाई पेश की थी, उस समय भी यही कहा गया था इन तमाम सीनियर लीडर्स की तरफ से, आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर की तरफ से कहा गया था कि इस आबकारी नीति से दिल्ली सरकार को काफी फायदा हुआ है, सरकारी खजाने में हजारों करोड़ रुपए आए हैं। लेकिन अब सवाल यहां यह बनता है, जैसे जैसे दिल्ली की आम जनता मनीष सिसोदिया की बर्खास्ती की मांग करने लगी, उनको पद से हटाने की मांग करने लगी और उनकी इन्वॉल्वमेंट जिस तरह से खुलकर के सामने आने लगी, उसके बाद ऐसा क्या हो गया कि एकदम से मनीष सिसोदिया के सुर बदल गए, तेवर बदल गए। जिस आबकारी नीति को कुछ दिन पहले तक फायदा बताया जा रहा था, अब एकदम से वो आबकारी नीति जो है गलत कैसे हो गई और हजारों करोड़ रुपए का नुकसान उससे दिल्ली को कैसे हो गया। तो कहीं ना कहीं यहां पर साफ तौर पर यह समझ में आता है कि या तो बाकी नेता, चाहे वो राघव चड्ढा हो या आतिशी मार्लेना हो, जिन्होंने 1300 करोड़ के स्टैटिस्टिक्स आकर के जनता में बताए हैं, या तो वो झूठ बोल रहे हैं या फिर मनीष सिसोदिया झूठ बोल रहे हैं। लेकिन अब इनमें से सच्चा कौन है, झूठा कौन है, ये आने वाले दिनों में साफ होगा, क्योंकि जितनी मर्जी कोशिश मनीष सिसोदिया की तरफ से की जाए, अब सीबीआई इस मामले में अपना शिकंजा जरूर कसा, कसेगा। हालांकि काफी कोशिश की जा रही है आम आदमी पार्टी की तरफ से, इस नीति को वापस ले लिया गया, लेकिन जो घोटाला हुआ है जिससे 144 करोड़ रुपए के सरकारी खजाने के इस्तेमाल करने की बात सामने आ रही है कि नियमों की अनदेखी करके उस सरकारी खजाने को इस्तेमाल किया गया, उस पर जांच तो होना तय है। अब जितना मर्जी दूर आम आदमी पार्टी के नेता भाग लें, लेकिन कुछ दिनों में यह स्थिति साफ हो जाएगी कि सत्येंद्र जैन, अमानतुल्लाह खान, मनीष सिसोदिया के बाद और कितने आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर इस तरह के भ्रष्टाचार के आरोपों में लिप्त पाए जाते हैं। और वहीं अगर बात की जाए Arvind Kejriwal की, जो इस समय जो खुद को अपना दिल्ली का मालिक बताते थे, एक समय था उन्होंने विधानसभा में कहा था कि हम दिल्ली के मालिक हैं, इस समय उस दिल्ली के मालिक को जनता जो है ढूंढ रही है दरबदर, लेकिन वो कहीं अगर आपको मिलेंगे तो उसके लिए आपको गुजरात जाना पड़ेगा। जी हां, पिछले तीन हफ्तों से लगातार हर हफ्ते Arvind Kejriwal दो से तीन दिन के गुजरात दौरे पर जा रहे हैं, वहां पर जाकर के पार्टी का प्रचार कर रहे हैं। लेकिन सवाल इस बीच लोगों का यह खड़ा हो रहा है कि अगर आपको पार्टी का प्रचार करना है, आम आदमी पार्टी के लिए वोट मांगने हैं, तो आप जाकर के गुजरात में मांगिए, फिर अपनी दिल्ली की इस गद्दी को किसी और को दे दीजिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री के नाते जो आपने शपथ ली थी वो किसी और को दे दीजिए, क्योंकि दिल्ली छोड़ करके बार-बार Arvind Kejriwal कहीं दिखाई देते हैं तो चाहे पहले बात हो पंजाब चुनाव की, उस समय पंजाब में दिखाई दिए लगातार, उससे पहले जब गुजरात चुनाव हुए उस समय गुजरात में दिखाई दिए, और अब दोबारा से जब 2022 में गुजरात में चुनाव है तो दिल्ली को छोड़कर जहां पर इतना हंगामा मचा हुआ इस समय दिल्ली में भ्रष्टाचार के आरोपों से लिप्त पाई जा रही है आम आदमी पार्टी की सरकार, उस समय दिल्ली की जनता को छोड़ करके अगर कहीं Arvind Kejriwal पाए जा रहे हैं तो वो गुजरात में, और वहां पर जाकर के भी लगातार फ्री का लालच दिया जा रहा है। उस फ्री रेवड़ी कल्चर पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है सख्ती की गई है और यह बोला गया है कि इस पर सख्त से सख्त कानून बनाया जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि ऐसी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो इस रेवड़ी कल्चर को अपनाती हैं, फ्री का झांसा देती हैं, इन पर एक्शन लेते हुए चुनाव आयोग इनकी मान्यता रद्द भी कर सकता है, क्योंकि इस तरह की याचिका दायर हुई है सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बोला गया है केंद्र सरकार को, चुनाव आयोग को और तमाम बाकी भी जो दल हैं उनसे भी कहा गया है कि इस पर जो है विचार विमर्श करके कोई निष्कर्ष निकाला जाए, क्योंकि ये बेहद, अ, गलत है कि आप जब सत्ता में नहीं है, सिर्फ सत्ता को पाने के लिए, सत्ता के लालच के लिए लोगों का वोट खरीदने का काम जो है इस फ्री के रेवड़ी कल्चर से किया जाता है। और अगर इसमें किसी पार्टी का नाम खुलकर के सामने आता है तो वो है आम आदमी पार्टी, चाहे फिर वो 2014-15 के दिल्ली के चुनाव हो, उसके बाद 2019-20 के दिल्ली के चुनाव हो, और अब गुजरात चुनाव की बात की जाए तो वहां पर भी फ्री का झांसा दिया जा रहा है, चाहे फिर वो बिजली को लेकर के हो या फिर तमाम बाकी चीजों को लेकर के, जैसे बिजली पानी को लेकर के आम आदमी पार्टी लगातार बोलती रही है, लेकिन जब हम आम जनता के बीच जाते हैं तो वो दिखाते हैं कि किस तरह से उनका बिजली का बिल किसी का बारह हजार, किसी का पंद्रह हजार, और जो इंडस्ट्रियल पहले बिजली सप्लाई होती थी जहां पर पहले पचास हजार रुपए बिल आता था, वहां अब साढ़े चार लाख रुपए बिल आ रहा है। तो कौन सा ये दिल्ली का फ्री बिजली पानी का मॉडल है जिसको Arvind Kejriwal पेश कर रहे हैं? और इस पर अब सुप्रीम कोर्ट की सख्ती के बावजूद लगता है कि Arvind Kejriwal पर कोई इसका असर नहीं पड़ा है। वो इस समय जो है चुनाव में पूरी तरह से मशगूल हो चुके हैं। दिल्ली में क्या चल रहा है, किस तरह से उन नेताओं की, उनके नेताओं की जो उनके साथ लीडर थे, जिनको वो कह रहे हैं कि 22 साल से जानते हैं, वो सच्चे देशभक्त हैं, ईमानदार हैं, किस तरह से वो धीरे-धीरे जनता के सामने एक्सपोज हो रहे हैं। लेकिन Arvind Kejriwal अगर कहीं पाए जा रहे हैं तो वो गुजरात में इस समय आम आदमी पार्टी का झाड़ू का सिंबल लेकर के वहां काम कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि इस बार जो है गुजरात में टक्कर BJP और आम आदमी पार्टी की होगी, Congress दूर दूर तक नहीं है। अब इस पर आपकी क्या राय है कि जो Arvind Kejriwal की तरफ से गुजरात में कहा गया है कि दिल्ली का बंदा अगर मुझे कह देगा गंदा तो आप मुझे वोट नहीं देना, तो दिल्ली के जो बंदे हैं, दिल्ली के जो लोग हैं, वो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं कि क्या Arvind Kejriwal ने जो अपने लिए इन शब्दों का इस्तेमाल किया है, क्या उससे उन्हें पॉलिटिकल माइलेज मिलेगी, या फिर दिल्ली की जनता की क्या राय है Arvind Kejriwal को लेकर के, वो आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। देखना होगा कि जो चैलेंज Arvind Kejriwal ने दिया है कि दिल्ली का कोई भी बंदा अगर उनको गंदा कह दे तो वो, आ, वहां की जनता जो है, गुजरात की जनता जो है, उनको वोट ना डाले। अब देखना होगा कि आ, सोशल मीडिया पर इसके बाद कैसी प्रतिक्रिया लोगों की आती है, क्या लोग जो है उनको जिस शब्द से Arvind Kejriwal अपने आप को बुलाना चाहते हैं, क्या इस शब्द से अपने आप को वो लोग Arvind Kejriwal को बुलाते हैं। आपका क्या कहना है इस पर? पिछले कुछ सालों से जो दिल्ली में वो सरकार चला रहे हैं और साथ में फ्री रेवड़ी कल्चर को लेकर के जगह जगह प्रचार करते हैं, उसको लेकर के आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। लेकिन एक बात जरूर याद रखिएगा, इस रेवड़ी कल्चर की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट में यह भी कहा गया कि इससे कर्जा बढ़ सकता है और जो हालात श्रीलंका में आज पैदा हुए हैं, आर्थिक वहां पर संकट इस समय जिस तरह से मंडराया हुआ है पिछले कुछ महीनों से, वो हालात किसी भी देश में हो सकते हैं जहां पर इस तरह का फ्री कल्चर अपनाया जाता है।